नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता हूँ और NewsClick स्टूडियो में आज मेरा साथ अशोक कुमार भट्टाचार्य, बिजनेस स्टैंडर्ड अखबार का एडिटोरियल डायरेक्टर यानी कि संपादकीय निर्देशक। और हम आज बात करेंगे ये फिफ्टींथ finance कमीशन या पंद्रह वित्त आयोग का टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस यानी कि संदर्भ की शर्तें अचानक भारत सरकार ने एक राष्ट्रपति ने एक अध्यादेश लागू किया 29 जुलाई, और इसके असर भारतवर्ष का फेडरल स्ट्रक्चर यानी कि संघीय ढांचा के ऊपर पड़ रहा है। और विरोधी दल और जितने राज्य में एनडीए या भारतीय जनता पार्टी का सरकार ने है, उन लोग बहुत नाराज है सरकार के ऊपर। उनका कहना है कि सचमुच सरकार जो भारतवर्ष का जो फेडरल स्ट्रक्चर संघीय ढांचा में विश्वास नहीं करते हैं, बोलते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म यानी कि सहकारी संघवाद, मगर जैसे काम आगे बढ़ रहे एकदम विपरीत। एक भी अचानक 29 जुलाई ये पंद्रहवा वित्त आयोग का जो टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस बदल दिया। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो हमारा सेना के ऊपर जो खर्चा, हमारा जो सुरक्षा के लिए गृह मंत्रालय के खर्चा, ये सब कुछ केंद्र सरकार अपना पास, अपने पास अलग तरीका से रखने चाहते हैं। उन्होंने एक प्रस्ताव किया और ये finance कमीशन को कहा कि आप एक नया तरीका समझा दीजिए कि किस तरीका से ये खर्चा जो सेना, हमारे स्थल सेना, वायु सेना, इन लोग के ऊपर जो खर्च हो रहा है और अलग हमारे जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है जैसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीआरपीएफ, इनके ऊपर जितने सारे खर्चा आज अलग तरीका से केंद्र सरकार करेगा। और जो विरोधी दल है और जो विरोधी दल का जो सरकार है, सब लोग कह रहे हैं ये देश के लिए बहुत ही ख़राब है। अर्थशास्त्री प्रभात पटनायक जी ये भी कह दिया कि एक तरह से ये जो संविधान का जो सातवां जो शेड्यूल है, सेवन शेड्यूल है, इसको एकदम इसके ऊपर इन्होंने एक फ्रॉड कमिट किया, उनका भाषा ये है, और उन्होंने एक आक्रमण कर रहे हैं भारतवर्ष का संघीय ढांचा के ऊपर, फेडरल स्ट्रक्चर के ऊपर। इस विषय के ऊपर आपका क्या कहना है?
देखिए परंजय, आपने जो बात की ज़िक्र की उसमें काफ़ी उसका एक हमारे संघीय ढांचा के लिए बहुत बड़ा एक तात्पर्य ज़रूर है। आ, सरकार ने क्या किया? एक कैबिनेट बैठक में उन्होंने यह तय किया कि जो ये पंद्रहवीं वित्तीय आयोग है उसको बोला जाए कि उसका जो टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस जो संदर्भ के शर्तें जो हैं वे बदल दिया जाए।
जो विचार का विषय है।
विचार के वो बदल दिया जाए और उसमें ये कहा जाए कि आप कोई ऐसा कोई उपाय सोचिए जिस उपाय से एक तो डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी को जो खर्चा जो है वो किस तरह से इसका खर्चा, इसका पैसे का प्रावधान किया जाए। अब जो finance कमीशन है इसके ऊपर, और उन्होंने इसीलिए उसकी जो रिपोर्ट दाखिल करने की जो अंतिम तिथि थी वो इकतीस अक्टूबर को थी, उन्होंने एक महीना और दे दिया।
अभी समय बाकी नहीं,
तो एक
यानी कि नवंबर के 29 नवंबर है अभी।
नाउ अब अब उनके पास एन के सिंह साहब उनके चेयरमैन हैं, अब उनके पास ये है कि वो कैसे इसका एक एक इसका एक एक सोल्यूशन निकालें कि किस तरह से जो सरकार की जो एक डायरेक्टिव जो है, ये डायरेक्टिव का इसके किस तरह से रिस्पॉन्ड करें। दो तरफ़ से ये हो सकती हैं ये। एक तो ये है कि आप जो डिफेंस की जो खर्चा है, डिफेंस का खर्चा कितना हमारे देश में, हमारे देश की जो budget जो है वो करीबन 28 लाख करोड़ के budget है। 28 लाख करोड़ के budget में करीबन 3 लाख करोड़ आपके डिफेंस के ऊपर खर्चे होते हैं,
ये अलग अलग सेनाओं के ऊपर, नौसेना, स्थल सेना, वायुसेना,
अलग अलग army सोना, आप 3 लाख करोड़ के साथ साथ नब्बे हज़ार करोड़ का पेंशन भी आ जाता है। तो 3 लाख करोड़ में उसके अंदर रेवेन्यू भी है, उसमें कैपिटल भी है। तो करीबन 4 लाख करोड़ का अगर पेंशन भी आप इसके साथ लगा दें तो 28 लाख करोड़ का सालाना budget सरकार का है, उसमें से आप 4 लाख करोड़ का डिफेंस खर्चा करते हैं और जो अंतर्देशीय सिक्योरिटी जो है आपका,
ये अगर सीआरपीएफ, बीएसएफ का भी budget भी डाल,
इसके ऊपर आपका जो पूरे जो खर्चा आता है वो करीबन नब्बे हज़ार से लेकर एक लाख करोड़ के बीच आता है। तो सरकार का मानना ये है कि ये जो खर्चा जो है ये हम किस तरह से इसका जो जो उपाय हम बढ़ा सकें, किस तरह से हो सकता है। finance कमीशन में ये है कि सरकार बहुत सारे रेवेन्यूज लेती है।
ये यही जरा आप समझा दीजिए कि हमारे देश के जो वित्त आयोग है वो कैसे अब जो जो अलग अलग कर है, जैसे आप जानते हैं संविधान में लिखा है, एक केंद्रीय सूची है, सेंट्रल लिस्ट है, एक राज्य सूची है और एक कंकरेंट लिस्ट है, यानी कि समवर्ती सूची। और अलग अलग कर होते हैं, डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, जैसे आयकर है व्यक्तियों के ऊपर, कंपनियों के ऊपर, ये प्रत्यक्ष कर होता है, डायरेक्ट टैक्सेस। और अलग अलग इनडायरेक्ट टैक्सेस होता है, यानी कि अप्रत्यक्ष कर, जैसे एक समय एक्साइज ड्यूटी, कस्टम्स ड्यूटी बोलते हैं, आज ज़्यादा से ज़्यादा है goods and GST, goods and services tax, सीमा शुल्क, ये सारे एक पैसा सरकार, केंद्र सरकार के पास आते हैं। इसमें एक तरह से एक डिविजिबल पूल हो जाता है, लेकिन इनडिविजिबल पूल होता है। ये सरल भाषा में ये जो कर है इसका बंटवारा कैसे होता है?
परंजय, ये जो सरकार जो जो कर का जो लगाती है, उसमें आपने प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर के बारे में कही। एक ज़माने में ये जो जिसे कह रहे हैं आप एक एक विभाज्य कर संग्रह का एक था डिविजिबल पूल, वो इस वक्त अब डिविजिबल पूल काफ़ी छोटा हो गया, क्योंकि एक ज़माने में कस्टम्स जैसे सीमा शुल्क वो डिविजिबल पूल में नहीं आता था। अब जो जो चौदहवीं finance कमीशन के तहत हमने ये देखा है कि जो डिविजिबल पूल है, सारे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर डिविजिबल पूल में आते हैं। उस डिविजिबल पूल में सेंट्रल टैक्सेस के मान लीजिए इस साल के जो कर जो लेती है उसमें करीबन 24 लाख करोड़ की कर की आमदनी होती है सरकार के पास। उस 24 लाख करोड़ में से जो हमने देखा है कि पिछले कई सालों में सेस और सरचार्ज की जो शेयर जो है वो बढ़ रहा है, वो करीबन अब अब 12 से 13 परसेंट हो गया है।
बिल्कुल ठीक कहा, मतलब ये बढ़ रहा है। अच्छा, तो जैसे देखिए,
तो जो सेस एंड सरचार्ज का विभाजन नहीं होता है।
अच्छा मतलब अगर केंद्र सरकार के सारे कर जो एक साथ अगर करेंगे, जो ग्रोस टैक्स रेवेन्यू करेंगे, मोदी सरकार कह रहे हैं हम कितने उदार हैं, हम राज्य को बयालीस फीसदी दे रहे हैं, मगर ये अगर सेस ये सारे अगर हटा देंगे, ये सरचार्ज हटा देंगे, तो असलियत है कि ये बत्तीस फीसदी भी नहीं पहुँचता है।
तो मैं यही कह रहा था कि अगर 24 लाख करोड़ से अगर आप सेस सरचार्ज को हटा दें तो 42 परसेंट आकर इस साल में वो 32 परसेंट में आ जाएगा, पिछले साल 36 परसेंट में था वो। तो अब जो लगता है कि जो finance कमीशन के पास जो जो सवाल जो है वो क्या ये डिफेंस का खर्चा जो है, मान लीजिए ये मैंने कहा चार लाख का खर्चा है डिफेंस का, और इंटरनल सिक्योरिटी का खर्चा एक लाख करोड़ का, तो क्या ये पाँच लाख करोड़ का खर्चा अगर 24 लाख करोड़ से ये 5 लाख करोड़ का भी एक वियोग किया जाए, उसके बाद कहा जाए भाई 5 लाख करोड़ निकाल लीजिए क्योंकि डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी में है, तो 19 लाख करोड़ बच गए, 19 लाख करोड़ से 42 परसेंट दे दीजिए आप।
तो वही वही मैं वापस आ रहा हूँ।
तो state के लिए state के लिए उनकी जो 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 रिसोर्सेस हैं वो और भी कम हो जाएंगी। अगर आप देखें state को कितने पैसे मिलते हैं, इस साल स्टेट्स को सारे जो हमारे तीस स्टेट्स जो हैं उनको सिर्फ आठ लाख करोड़ मिलेंगे। पिछले साल सात लाख पैंसठ हज़ार करोड़ मिले थे।
तो एक ही भी यही तो बात है, सरकार कह रहे कि हम कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में विश्वास करते हैं, हम सचमुच सहकारी संघवाद में विश्वास करते हैं, मगर हम देख रहे एक तरह से पूरा एक केंद्रीकरण हो रहे, विकेंद्रीकरण नहीं, सेंट्रलाइजेशन हो रहे, डिसेंट्रलाइजेशन नहीं हो रहे। और आप देखिए राज्य सरकार से बातचीत नहीं किया, ये अध्यादेश आपने लागू किया। कुछ दिन पहले भूतपूर्व हमारे जो प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी, अलग अलग राज्य का जो वित्त मंत्री जैसे मनीष सिसोदिया दिल्ली का, थॉमस आइजैक केरला का और भूतपूर्व जम्मू एंड कश्मीर का finance मिनिस्टर हसीब द्राबू, सब लोग इकट्ठा होके कहा कि इस तरह से एडिशनल टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस आपने नया ये सब संदर्भ के शर्तें ऐसा लगाना आपका उचित नहीं था।
देखिए ये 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 आपने
और ये केंद्र, ये पूरा भारतवर्ष के ये ये जो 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 पूरा जो संघीय ढांचा को कमजोर कर देंगे।
आपने ठीक ही कहा कि ये अचानक छः महीने बाकी हैं या तीन महीने बाकी हैं आपको रिपोर्ट पेश करने के लिए। आपने एक बहुत बड़ा तीन महीने बाकी हैं तो आपने इतना इतना बड़ा एक तात्पर्यपूर्ण एक रिकमेंडेशन एक अपने मैकेनिज़्म चालू करने के लिए बोला, तो मैं मानता हूँ कि इसके पीछे एक ही उद्देश्य है।
छह नहीं तीन महीना बाकी है।
वो उद्देश्य ये है कि जो centre जो है, centre के पास पैसे की सख्त कमी है।
और और लोग कह रहे कि अभी ये जो कश्मीर में खर्च बढ़ गया, अलग अलग कारण में सेनाओं के ऊपर बीएसएफ, सीआरपीएफ के ऊपर खर्च बढ़ रहा है।
देखिए सेनाओं के मैं इतना मैं, मैं चिंतित नहीं क्योंकि सेनाओं में खर्च मैंने कहा ना चार लाख से पाँच लाख में होता है, वो ज़्यादा नहीं बढ़ा। हालांकि मैं समझता हूँ कि एक विका, विकासशील देश होने के लिए डिफेंस में हमारा खर्चा की ज़रूरत, अगर आप आ, सारी जियो स्ट्रेटेजिक कंडीशन देखें, शायद खर्चे की ज़्यादा ज़रूरत है। पर हाँ, ये ज़रूरी है कि सरकार की जो एक वेलफेयरिस्ट स्ट्रीक जो है, उससे सरकार बहुत ज़्यादा पैसा डिफरेंट स्कीम्स में खर्च कर रही है और उतना उसकी आय नहीं हो रही है उसकी, तो सरकार का जो घाटा वो बढ़ने की शंका ज़रूर है। और इस आय की जो घाटा, आय और व्यय में जो घाटा आ रहा है, उसको बढ़ने की शंका से ही ये सरकार अब ये एक नई एक आ,
तो आपका कहना है कि मोदी सरकार ने इस समय अर्थव्यवस्था में जो एक संकट का दौर चल रहा है, इससे बचकर
वो वो क्या संकट एक तरफ से तो आर्थिक संकट है और दूसरे तरफ ये है कि सरकार ये भी प्रतिबद्ध है कि जो वित्तीय घाटा को न बढ़ाया जाए, उससे सो एक्स्ट्रा budget बोरोइंग कर रहे हैं।
जाने चाहते हैं। या दिखाएँगे हम नहीं बढ़ा रहे।
और तीसरी तरफ ये है कि किस तरह से हम स्टेट्स को उतना ज़्यादा पैसा शेयर ना करें। तो ये तीनों चीज़ एक मिलकर मैं समझता हूँ कि ये finance कमीशन में जो आपने देखा, ये वही जो टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस बदलने का, यही एक इसका एक एक फलस्वरूप हमें दिखने को मिला।
आखिरी सवाल, ये भविष्यवाणी करा करना तो मुश्किल का काम है, फिर भी नवंबर का तीस तारीख के अंदर ये रिपोर्ट जो finance कमीशन है, जो हमारे वित्त आयोग है, वो पेश करेंगे। क्या लग रहा है, क्या होने वाले हैं?
मुझे मुझे लग रहा है कि जो वित्त कमीशन जो है वो वो एक एक budget में एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर और एक तो एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अगर आप इंटरनल सिक्योरिटी में देखेंगे, करीबन नब्बे हज़ार करोड़ की जो टोटल इंटरनल सिक्योरिटी में खर्ची होती खर्चा होता है, उसमें centre से उसमें करीबन 10 परसेंट और 11 परसेंट होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। और उसी तरह जो डिफेंस में जो तीन लाख का करोड़ का जो खर्चा है, उसमें करीबन 33 परसेंट मतलब एक तिहाई या एक लाख करोड़ खर्चा होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर में, जिससे कि अस्त्र शस्त्र खरीदने में जो होता है, कुछ चीज़ बनाने में, वाहन खरीदने के लिए, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर।
वाहन खरीदने के लिए, हवाई जहाज़ खरीदने के लिए।
तो एक लाख करोड़ डिफेंस में हो गया और करीबन दस हज़ार करोड़ इंटरनल सिक्योरिटी में हो गया। मेरा अनुमान ये है कि finance कमीशन ये कहेगा कि क्योंकि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर को कोई तो थोड़ी बहुत रियायत दी जाए और कैपिटल एक्सपेंडिचर को डिविजिबल पूल से निकाल दिया जाए। इसे इकोनॉमी में सिक्वेस्ट्रेशन कहते हैं।
और और
उसको ये करीबन एक लाख दस हज़ार करोड़ रेवेन्यू से निकल जाएगा डिविजिबल पूल से, और उसके ऊपर जो भी 42 परसेंट करना हो ये बोला हो। पर खबर तो नहीं, मैं आपको ये नहीं कह रहा, ये और एक और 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 और, और, और एक आपको मैं एक इंडिकेशन दे रहा हूँ कि सरकार ने, केंद्र सरकार ने आ, एक सजेशन दिया है finance कमीशन को किस तरह से 42 परसेंट का जो रिकमेंडेशन है वो अब नामुमकिन है, उसको किस तरह से घटाया जाए।
अगर अगर इस तरह से एक मिनट, एक
तो मेरा मानना ये है कि डिफेंस कैपेक्स, इंटरनल सिक्योरिटी का कैपेक्स और पूरा जो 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 42 परसेंट का जो परसेंटेज है उसको भी घटा दिया जाए, इसका भी एक प्रपोजल चल रहा है अभी। तो सब मिलाकर मैं समझता हूँ स्टेट्स के लिए जो स्टेट्स, मैं आपको ये कह दूँ परंजय कि स्टेट्स जो हैं हमारे देश में तीस स्टेट्स हैं, उनकी जो टोटल budget है वो केंद्र की budget से ज़्यादा है और इस वक्त उनकी टोटल वित्तीय घाटा सिर्फ 2.6 परसेंट है।
एक भी अगर
इसका मतलब वो अभी तक वित्तीय अनुशासन माने हुए चल रहे हैं। पर अगर ये झटका उनको लगा, यही मैं मैं साढ़े तीस जो तीस राज्य की बात कर रहा हूँ, तीस राज्य की जो टोटल वित्तीय घाटा जो है वो 2.6 परसेंट है।
ये ये कौन सा तीन कौन सा तीन राज्य? अच्छा समझ गया।
तो इसका मतलब ये है कि वो केंद्र से बेहतर है।
तो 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 इसका मतलब ये
पर ये अगर हो जाए, ये तीन चीज़ें हो जाए कि टोटल डेवोल्यूशन फार्मूला 42 परसेंट घट जाए और डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी के लिए पैसे एक अलग कर दें, वो डिविजिबल पूल से बाहर कर दें। और तीसरी बात यह है कि अगर आप ये कह दें कि जो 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 रेवेन्यूज़ जो हैं वो आप उसको अलग रखेंगे, तो इसका एक एक स्टेट्स के लिए बहुत
तो ए, एक जो तो, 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 नाखुश हो जाएँगे?
नाखुश हो जाएँगे वो
तो बिल्कुल इसका मतलब है अगर सचमुच नंद किशोर सिंह जी जो आपका पंद्रहवा वित्त आयोग का जो अध्यक्ष है और सचमुच इस तरह से उनका अगर कोई रिकमेंडेशंस आते हैं उनका जो जो इस तरह से वो सलाह देंगे तो सारे राज्य राज्य सरकार बहुत ही नाखुश हो जाएँगे।
चेयरमैन जो हैं। और बहुत ही, और जो जो दक्षिण के जो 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 प्रदेश देश जो हैं वो और भी नाखुश होंगे, क्योंकि इस इस वित्तीय आयोग ने एक पॉपुलेशन का जो बेस है वो 2011 का बेस लिया है। तो उससे क्या होगा कि जो देश, जो प्रदेशों ने पॉपुलेशन में ज़्यादा कंट्रोल किया है उनको जो शेयरेबल रिसोर्सेज है कम रिसोर्सेज मिलेंगे। तो वो भी एक और एक इशू है। तो मैं मानता हूँ कि जो state, मान लीजिए उत्तर प्रदेश, बिहार, इन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल में ज़्यादा जो सक्षम नहीं रहे हैं, तो उनको मेरे ख्याल से ओवरऑल रिसोर्स को रिलेटिवली ज़्यादा मिलेगा। पर साउथ state जो हैं, जिन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल में काफ़ी कामयाबी दिखाई है, नाखुश हो जाएँगे।
और वो भी ज़्यादा ज़्यादा नाखुश हो जाएँगे। तो धन्यवाद ए भी आपने ये सारे जो जटिल विषय है, जो अर्थशास्त्री इस विषय के ऊपर बात करते हैं हाँ आपने कोशिश किया हमारे जो आम दर्शक उनको समझाने के लिए। और सचमुच यही बात है, मोटा मुद्दा, मोटा बात यही है कि आने वाले दिनों में जब ये पंद्रहवा वित्तीय आयोग का रिकमेंडेशन आएगा, हमारे देश का बहुत सारे राज्य सरकार बहुत ही नाखुश हो जाएँगे। धन्यवाद। देखते रहिए NewsClick.